हेलो दोस्तों, my name is VK Seth. तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Lambda की नेक्स्ट वीडियो सीरीज के साथ। एंड इस वीडियो सीरीज में हम लोग सीखेंगे Lambda Container के साथ कैसे काम करता है। मैं इस वीडियो सीरीज में ऑलरेडी वीडियोस क्रिएट कर चुका हूं, जिसमें ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं कि Lambda क्या है, Lambda में परमिशंस कैसे काम करती हैं, Lambda में फंक्शंस क्या होते हैं, उनको हम कैसे करके क्रिएट कर सकते हैं। लिंक मैंने मेंशन कर दिए हैं, तो अगर आप वो देखना चाहो तो आप लिंक पे क्लिक कर सकते हो। एंड दोस्तों, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो और कमेंट कर सकते हो। मैं हर सेकंड डे इस चैनल पे एक नई वीडियो डाल रहा हूँ AWS DevOps से रिलेटेड। तो अगर आप इस डोमेन में तैयारी कर रहे हो या फिर ऑलरेडी काम कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाली है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं AWS Lambda container से।
हम लोग स्टार्ट करते हैं तो ये ओवरव्यू हम लोग देख लेते हैं। तो ये क्या होने वाला है, एक container image है जिसको मैं पुश करूंगा किसमें, ECR में। और जैसे ही मैं उसको पुश करूंगा ECR में तो वो एक फंक्शन हम लोग क्रिएट करेंगे Lambda पे। Lambda पे जब हम फंक्शन क्रिएट करेंगे, यहाँ से ECR से वो इमेज को पुल करेगा और वो Lambda function काम करेगा। इसके लिए हमें सर्वर की रिक्वायरमेंट नहीं होने वाली। तो देख लेते हैं हम लोग इसमें क्या-क्या करने वाले हैं। हम लोग एक EC2 machine बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं जो है लिनक्स का इस्तेमाल करने वाला हूँ। अम, आप लोग कोई भी मशीन का यूज कर सकते हो, स्टेप ऑलमोस्ट सेम ही रहने वाले हैं। आप यहाँ पर विंडोज का यूज कर सकते हो या फिर आप अपनी लोकल मशीन भी कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट मैं क्या करने वाला हूँ, उस EC2 machine के ऊपर मैं AWS CLI install करने वाला हूँ। AWS CLI हम लोग इसलिए इंस्टॉल करेंगे क्योंकि हम लोगों को ECR और Lambda के साथ काम करना है, तो हम लोगों को उसकी परमिशन भी चाहिए। तो जो मैं पॉलिसी अटैच करूंगा अपनी यूजर के साथ, उस यूजर को मैं ये सारे एक्सेस दूंगा, मतलब ECR का एक्सेस दूंगा, मैं उसको Lambda का एक्सेस दूंगा ताकि उसको परमिशन की कोई दिक्कत ना हो। नेक्स्ट उसके बाद हम लोग इस EC2 machine पे क्या करेंगे, हम लोग Docker इंस्टॉल करेंगे। तो Docker install steps almost same रहेंगे। अगर आप विंडोज पे कर रहे हैं तो मैं उसके भी स्टेप्स आपको बता दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, और अगर आप उबंटू पे कर रहे हैं तो उसके भी स्टेप्स मैं आप लोगों को बता दूंगा। ये हम लोग लिनक्स पे कर रहे हैं तो लिनक्स के स्टेप्स तो आप लोग जब मैं करूंगा तो आप देख ही लेना। नेक्स्ट जैसे ही हमारे पास Docker आ जाएगा तो Docker के बाद हम लोग एक इमेज क्रिएट करेंगे। अब ये जो इमेज हम लोग क्रिएट करेंगे ये हम पाइथन की इमेज क्रिएट करने वाले हैं पाइथन फ्लास्क का यूज करके। तो हम एक हेलो वर्ल्ड का एक छोटा सा फंक्शन बनाएंगे, ओके, एक कंटेनर बनाएंगे और देखेंगे कैसे करके काम करता है ये। एक बार ही मेरी इमेज मैं क्रिएट कर दूंगा, उस इमेज को मैं क्या करूंगा कि मैं उसको ECR में पुश करूंगा। ECR में पुश करने के बाद मैं उसको क्या करूंगा कि मैं एक फंक्शन क्रिएट करूंगा और उस फंक्शन में ECR जिस पे मैं अपनी इमेज को पुश कर रहा हूं उसका लिंक मैं दूंगा ताकि मैं जो है जो मेरा जो Lambda function है वो काम कर सके।
ओके, हम लोग स्टार्ट करते हैं डेमो को। तो सबसे पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, एक मशीन क्रिएट कर रहे हैं और मैं जो मशीन क्रिएट करूंगा मैं लिनक्स की क्रिएट करूंगा। तो मैं इस समय AP साउथ 1 में हूँ, मुंबई लोकेशन में। तो यहाँ पर मैं एक मशीन क्रिएट कर लिनक्स की।
ओके, Amazon Linux 2 मैं क्रिएट कर रहा हूँ। फ्री टीयर के साथ ही इस डेमो के लिए चलते हैं क्योंकि हमें तो सिर्फ डॉकर इंस्टॉल करना है तो हो जाएगा। कॉन्फ़िगर इंस्टेंस, यहाँ मुझे कुछ भी नहीं डालना। ऑल्दो मैं यहाँ पर एक स्टार्टअप स्क्रिप्ट भी डाल सकता था बट ठीक है, मुझे अभी नहीं डालना, हम लोग खुद ही इंस्टॉल कर देंगे। ओके, यहाँ पर मैं देता हूँ Linux Docker machine. Security group में आते हैं और इस समय मैं सिक्योरिटी ग्रुप में क्या कर रहा हूँ, मैं सारे के सारे पोर्ट्स ओपन कर रहा हूँ। ओके, मेरे पास ऑलरेडी एक की पेयर पड़ा है तो मैं उसी को यूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास एक मशीन क्रिएट हो गई है। चलो इस मशीन पर लॉगिन करते हैं। पब्लिक आईपी, ओके, तो कमांड है S S H minus I, मेरा की पेयर का नाम, default user at the rate whatever the IP address I have. Okay. थोड़ा सा टाइम ले, ले रहा है मशीन क्रिएट करने में, दैट्स ओके। अब तक तो मशीन आ जानी चाहिए, रनिंग में आ चुकी है तो ओके, नहीं हुआ, एक बार फिर से ट्राई कर देते हैं। ओके नाउ यस, और मैं अपनी मशीन पर लॉगिन कर गया। तो यहाँ पर सबसे पहला जो मेरा काम है वो मुझे क्या करना है, मुझे डॉकर इंस्टॉल करना है। तो ये रेड हैट के स्टेप्स हैं और ये उबंटू के स्टेप्स हैं, ये मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दोनों के दोनों दे दूंगा आप लोगों को। तो सबसे पहले हम लोग इंस्टॉल कर देते हैं। तो कमांड बहुत ही सिंपल है, sudo yum install docker. Okay, next command copy कर लेते हैं। तो इसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इसकी सर्विस, डॉकर की सर्विस में स्टार्ट कर रहा हूँ। ओके, डॉकर की सर्विस स्टार्ट हो गई है, तो आप यहाँ पर देख भी सकते हैं सूडो सर्विस डॉकर स्टेटस। तो यहाँ पर मेरा जो डॉकर है वो एक्टिव है, रनिंग में है, तो वो चल रहा है। ओके, नेक्स्ट मैं क्या कर रहा हूँ, मैं EC2 यूज़र को मैं ऐड कर रहा हूँ डॉकर में। डन। अब मुझे रीस्टार्ट करना है एक बारी, एग्जिट, एक बारी दोबारा से लॉगिन कर लेते हैं और इसके बाद मैं कमांड चलाकर चेक कर लेता हूँ डॉकर एलएस और डॉकर इन्फो मैं चला लेता हूँ, सबसे बढ़िया कमांड है। ओके, मेरे पास डॉकर का यहाँ पर एक्सेस है। सेकंड मुझे क्या करना है, मुझे AWS CLI install करना है। तो उसके लिए मैं IM में चलता हूँ। मेरे पास ऑलरेडी एक यूज़र क्रिएटेड है।
इस यूज़र को मैंने इस डेमो के लिए क्या किया है, मैंने इसको एडमिन एक्सेस दे दिए हैं। तो मैं आप लोगों को एक्सेस एक बारी पॉलिसी दिखा भी देता हूँ जो मैंने पॉलिसी अटैच कर रखी है। आपके ऊपर है, अगर आप चाहें तो उसको ECR और Lambda का एक्सेस अलग से दे सकते हैं। मैंने अभी डेमो को थोड़ा सिंपल करने के लिए मैंने कुछ भी नहीं किया, मैंने इसको परमिशन के अंदर पूरे का पूरा एक्सेस दे दिया है। देखो एडमिन एक्सेस पूरा मैंने दे दिया। सिक्योरिटी क्रेडेंशियल्स मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर लिए हैं अपनी मशीन में, तो मैं इन क्रेडेंशियल्स को यूज़ कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पर एक्सेस की एंड सीक्रेट की है मेरे पास, और मुझे कमांड लिखनी है aws configure। अगर आप लोगों को नहीं पता है कि कैसे करके AWS CLI को हम लोग इंस्टॉल कर, करते हैं तो मैं उसकी एक वीडियो बना दूंगा और उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ओके, रीजन नेम, तो हम लोग कौन से रीजन में हैं? हम लोग हैं एपी साउथ वन में, तो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। ओके, डिफ़ॉल्ट आउटपुट फॉर्मेट यहाँ पर जेसन के साथ ही चलते हैं और मेरा यहाँ पर यूज़र कॉन्फ़िगर हो चुका है। जस्ट एक यूज़र को चेक कर लेते हैं AWS। ओके, मैं अपनी बकेट्स को कॉल कर पा रहा हूँ, मतलब मेरे यूज़र जो मैंने कॉन्फ़िगर किया उसके पास एक्सेस है सब कुछ ठीक है। ओके, नेक्स्ट स्टेप पे हम लोग चलते हैं। अब हम लोगों ने क्या किया है, एक मशीन क्रिएट कर दी है। उस मशीन के ऊपर मैंने डॉकर भी इंस्टॉल कर दिया और मैंने क्या किया है, उस मशीन के ऊपर मैंने AWS CLI भी इंस्टॉल कर दिया है। ग्रेट, चलो अब हम एक फोल्डर क्रिएट कर देते हैं अपनी ही मशीन पे। तो यहाँ पर ही मैं क्रिएट कर देता हूँ mkdir और मैं इसको लेता हूँ lambda डैश डेमो। ओके, तो मैं इस फोल्डर के अंदर चलता हूँ lambda डैश डेमो के अंदर ls, यहाँ पर कुछ भी नहीं है। यहाँ पर मैं तीन फाइल्स क्रिएट कर रहा हूँ। तो तीन फाइल्स जो मैं क्रिएट कर रहा हूँ, एक तो app dot P Y, Docker file and requirement dot T X T. तो touch app dot P Y, Docker file and the third one is requirement dot T X T. तो इसको कॉपी कर लेते हैं, डन। तो मैंने प-, मेरे पास अब तीन फाइल्स आ गई हैं, app dot P Y, Docker file and requirement dot T X T. तो चलो ऐप डॉट पी वाई में मैं ये अपडेट कर देता हूँ। आप वी आई एडिटर का भी यूज़ कर सकते हो, मैं कंफर्टेबल हूँ नैनो के साथ तो मैं हमेशा वही यूज़ करता हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप लोगों को वी आई आता तो वी आई यूज़ करो। वैसे तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि आप कौन से में, आ, कौन सा वीडियो एडिटर यूज़ करते हो। ओके, डॉकर फाइल, तो यहाँ पर नैनो आ, ये मैं फाइल अभी एक्सप्लेन कर देता हूँ डॉकर फाइल ये क्या चीज़ है रिक्वायरमेंट में तो nano requirement okay next step मेरा क्या है कि मैं यहाँ पर ECR के ऊपर एक रिपोजिटरी क्रिएट करने वाला हूँ और जो मैं इसके ऊपर रिपोजिटरी क्रिएट करूँगा वो मैं प्राइवेट रिपोजिटरी क्रिएट करूँगा। तो रिपोजिटरी कैसे करके क्रिएट करनी है, आपको अपने सर्विसेज में जाना है, यहाँ पर आपने ECR टाइप करना है और आप इस पेज पे लैंड हो जाओगे। यहाँ पर ECS, EKS and ECR repositories. Okay, यहाँ पर रिपोजिटरी क्रिएट करने के लिए सबसे पहले मुझे क्रिएट रिपोजिटरी पे क्लिक करना है। यहाँ से मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ पब्लिक या प्राइवेट, और यहाँ पर मेरी रिपोजिटरी का नाम, तो हम लोग lambda डेमो ECR ले लेते हैं। ओके, यहाँ पर आपके पास KMS इंक्रिप्शन का भी ऑप्शन है, तो आप चाहो तो KMS इंक्रिप्शन भी अपने रिपोजिटरी को लगा सकते हो, बट मुझे अभी वो नहीं करना, तो मैं इसको सिंपल सा क्रिएट कर देता हूँ। ओके, यहाँ पर मुझे कमांड दिख, दिखा रहा है successfully created repository for lambda demo ECR। अब मुझे क्या करना है, इस रिपोजिटरी के अंदर जाना है और मुझे पुश कमांड सारी देखनी है। अब पुश कमांड्स यहाँ पर मुझे दो दे रहा है, एक दे रहा है मैक लिनक्स के लिए और एक विंडोज़ के लिए। मुझे कुछ नहीं करना, मुझे जस्ट इन कमांड्स को कॉपी करना है। Okay, but I need to make sure one thing कि मैं उसी वाले फोल्डर में हूँ जहाँ पर मेरी ये सारी फाइल्स हैं, मतलब कि यहाँ पर मेरी यहाँ पर ये सारी फाइल्स हैं, तो मैं इसी फोल्डर के अंदर से ये सारी कमांड्स चलाऊँ। तो पहली कमांड क्या कर रही है, वो लॉगिन कर रही है। लॉगिन ECR में मुझे लॉगिन कर रही है, रीजन यहाँ पर AP साउथ वन और वो डॉकर का लॉगिन ले रही है। ओके, यहाँ पर अगर आपको एरर आएगा तो वो मोस्टली इसलिए आएगा जो आपने AWS CLI configure किया है जिस यूजर के साथ, उस यूजर के पास परमिशन नहीं है। तो मेक श्योर उस यूजर को करेक्ट परमिशन हो तभी यहाँ पर लॉगिन सक्सेसफुल आएगा, नहीं तो यहाँ पर लॉगिन सक्सेसफुल नहीं आएगा, परमिशन एरर आएगी या फिर कुछ और एरर आएगा। ठीक है, नेक्स्ट मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इमेज को अपनी बिल्ड कर रहा हूँ, तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। तो यहाँ पर डॉकर बिल्ड कमांड मैं यूज कर रहा हूँ इमेज को बिल्ड करने के लिए, और यहाँ पर जो लास्ट में मैंने जो डॉट लगाया है, मतलब कि जो मेरी फाइल्स है वो इसी रिपोजिटरी के अंदर है। अगर मान लो वो किसी और रिपोजिटरी में होती तो मैं यहाँ पर पाथ दे सकता था, समथिंग लाइक दिस, ऐसे करके मैं कुछ यहाँ पर पाथ देता, जो भी मेरा पाथ होता। तो अभी हम डॉट ही ले लेते हैं, डन। तो देखो ये क्या कर रहा है, ये एक डॉकर इमेज को क्रिएट कर रहा है। तो सबसे पहले ये पुल कहाँ से कर रहा है, पहले तो आप लोग ये चीज देखो, ये इस बार public E C R dot A W S lambda Python three point eight से कर रहा है। यहाँ पर मैं जो है डॉकर हब का यूज नहीं कर रहा इमेज को पुल करवाने के लिए। इसका मैं रीजन आप लोगों को बता देता हूँ। ये जो मैं रिपोजिटरी, ये जो मैं पुल कर रहा हूँ public E C R dot A W S से, ये जो मेरी इमेज है ये Lambda के साथ काम कर रही है। तो Lambda के इसमें एग्जीक्यूटिबल्स हैं और Lambda के साथ ये काम करेगी। नहीं तो अगर मैं मान लो कोई और इमेज लेता हूँ, कहीं और से मैं लेता हूँ, तो वो हो सकता है कि उसके अंदर Lambda के एग्जीक्यूटिबल ना हो तो वो काम नहीं करेगा।
ओके, तो यहाँ पर मेरी इमेज क्रिएट हो चुकी है और यहाँ पर ये मुझे एक एरर मैसेज दिखा रहा है, दैट्स ओके, मैं इसको इग्नोर कर सकता हूँ क्योंकि ये एरर मैसेज कुछ भी नहीं है, पिप का एरर मैसेज है, वो मुझे बोल रहा है पिप अपग्रेड करने को, तो मुझे अभी नहीं करना, तो दैट्स ओके। ओके, तो हम लोग नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पर। अब मैं कुछ नहीं कर रहा, मैं अपनी इमेज को एक टैग दे रहा हूँ। तो टैग हम लोग इसलिए दे रहे हैं क्योंकि ये लेटेस्ट टैग मैं उसको दे रहा हूँ। तो यहाँ पर देखो मैं डॉकर इमेजेस करके मैं दिखा भी देता हूँ। तो यहाँ पर जो मेरी इमेज होगी उसको एक लेटेस्ट टैग मिल गया है। तो इसका बेनिफिट क्या होगा, जब मैं इसको अपने ECR में पुश करूंगा तो मैं वहां से लेटेस्ट वाली इमेज को मैं पुल करवा सकता हूँ। ओके, अब मैं इसको पुश करवाने के लिए जा रहा हूँ, तो पुश की मैंने कमांड कॉपी कर ली है, तो ये हो गया। तो इस समय क्या हो रहा है, ये पुश कर रहा है रिपोजिटरी पे, ECR की रिपोजिटरी पे। तो आई थिंक ये टाइम ज़्यादा ले रहा है, मैं वीडियो को यहाँ पर पॉज कर देता हूँ। रिपोजिटरी को पुश कर दिया तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर लेटेस्ट इसने पुश कर दिया है। साइज है इसका 2413 MB। ओके, नाउ मैं यहाँ पर आके चेक कर लेता हूँ, मैं इसको क्लोज करता हूँ एक बारी एंड मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ। ओके ग्रेट, यहाँ पर लेटेस्ट टैग के नाम से देखो इमेज टैग लेटेस्ट यहाँ पर ये आ चुकी है मेरे पास। ओके ग्रेट, अब मुझे क्या करना है, मुझे Lambda में जाना है और एक फंक्शन क्रिएट करना है। तो ये मैं Lambda कंसोल पे आ गया, तो आप कैसे आ सकते हो, आप सर्विसेज पे आओ, यहाँ पर आप Lambda टाइप करो और आप इस पेज पे आ जाओगे। नेक्स्ट मुझे यहाँ पर एक फंक्शन क्रिएट करना है। ओके, अब जो मैं फंक्शन क्रिएट करने वाला हूँ मैं उसके लिए container image को मैं लूंगा। अब यहाँ पर हम अपने फंक्शन का नाम देते हैं, तो मैं इसका नाम देने वाला हूँ डॉकर डेमो। ओके, और यहाँ पर ये मुझसे मांग रहा है container image URI। तो यहाँ पर मैं ब्राउज कर लेता हूँ ECR रिपोजिटरी को, तो ये मेरी ECR रिपोजिटरी दिखा रहा है जो मैंने अभी पुश करी थी, और यहाँ पर जो मेरी इमेजेस दिखा रहा है वो लेटेस्ट वाली टैग के साथ दिखा रहा है। ओके, सिलेक्ट इमेज। ओके, यहाँ पर आप चाहो तो परमिशंस वगैरह भी दे सकते हो। क्रिएट फंक्शन। ओके, ये फंक्शन क्रिएट होते हुए थोड़ा सा टाइम लगेगा, दैट्स ओके, क्योंकि वो पहले परमिशन वेरीफाई कर रहा है, उसके बाद वो इमेज को पुश करेगा, पुल करेगा, आई एम सो सॉरी, पहले वो पुल करेगा, उसके बाद वो Lambda के साथ उसको कॉन्फ़िगर करेगा। ओके, अब यहाँ पर ये मेरा डॉकर डेमो ये मेरा क्रिएट हो चुका है एक फंक्शन। ओके, अब हम नीचे चलते हैं, टेस्ट करते हैं अपनी इमेज को। तो टेस्ट करने का इधर मैं नाम देता हूँ demo test. Okay, okay letters and number, तो मैं इसको हटा देता हूँ डेमो टेस्ट। और चलो मैं इसको टेस्ट करता हूँ और यहाँ पर ये एग्जीक्यूट हो रहा है फंक्शन, ग्रेट। तो दैट मीन्स ये मेरा कंटेनर चल रहा है Lambda के साथ। तो पहले जो मेरा कंटेनर चलाने के लिए जो मुझे एक अंडरलाइन EC2 मशीन चाहिए थी वो मुझे नहीं चाहिए, मैं डायरेक्टली अपनी लोकल मशीन से इमेज को पुश कर सकता हूँ ECR पे और उस ECR से मैं अपने Lambda function को मैं एग्जीक्यूट करवा सकता हूँ। ओके, यहाँ तक हम अब हम लोगों ने देखा कि हमारा जो Lambda function था कंटेनर के साथ वो बिल्कुल सही चल रहा है। यहाँ पर मैं एग्जीक्यूशन में देख पा रहा हूँ सक्सीड हो रहा है, ये सब चीज़ें चल रही है। हेलो फ्रॉम AWS Lambda आ रहा है यूजिंग पाइथन 3.8 और यही मेरे container image में था। तो अगर मैं अपनी इमेज में जाऊँ, यहाँ पर मैं अगर ls करता हूँ और यहाँ पर अगर मैं cat app.py में जाता हूँ तो देखो hello from AWS Lambda using and system version वो दे रहा है। तो ये मेरा बिल्कुल ठीक चल रहा है। अब कुछ गलतियां जो हैं वो हम लोग हमेशा करते हैं Lambda के साथ, जब भी हम कंटेनर के साथ काम कर रहे हैं तो उन गलतियों को हम लोगों को अवॉइड करना है। एक्चुअल में होता क्या है कि हम लोग ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन पढ़ते नहीं, बाद में एरर आनी शुरू होती है और हम लोगों को ये नहीं पता होता कि उस एरर को रिजॉल्व कैसे करना है। तो मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ आप लोगों को। तो लेट सपोज कि मैं यहाँ पर एक काम करते हैं ls, ओके, मेरे पास यहाँ पर तीन फाइल्स क्रिएटेड हैं, तो मैं इनमें कुछ अपडेट करने के लिए वाला हूँ। और अगर एक काम करते हैं, मैं इन तीनों को डिलीट कर देता हूँ, तो R M minus R F and star मैं इनको कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पर से मेरी तीनों हट गई हैं। तो मैं एक काम कर रहा हूँ, दोबारा से ये फाइल्स क्रिएट कर रहा हूँ। तो touch app dot P Y docker file and requirement dot T X T. Okay, अब मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर डॉकर फाइल का कंटेंट में उठा लेता हूँ। और अगर इस बार आप चेंजेस देखो तो एक बारी मैं इसमें चलता हूँ नैनो डॉकर फाइल। ओके, अब जो मैं उठा रहा हूँ ये मैं डॉकर रिपोजिटरी से उठा रहा हूँ, ये मैं ECR या Lambda की इमेज नहीं उठा रहा। ओके, इससे पहले जब मैं उठा रहा था तो मैं कौन सी उठा रहा था मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो यहाँ से देखो ये फ्रॉम कहाँ से आ रहा है, from public ECR AWS Lambda Python 3.8। But अब मैंने उसको चेंज कर दिया है। चेंज क्या कर दिया, अब मेरी जो इमेज उठकर आ रही है वो कहाँ से आ रही है, डॉकर हब से आ रही है। ठीक है, तो app.py भी मैं यहाँ पर मेरे पास है, मैं इसको कॉपी करता हूँ, nano app.py and requirement.txt।
ओके, अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एक इमेज क्रिएट कर रहा हूँ, तो मैं लोकली एक Docker Container क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। तो हम लोग इमेज एक क्रिएट कर लेते हैं, डॉकर बिल्ड माइनस टी, जो भी आप लोगों को टैग देना हो, या फिर आप एक काम भी कर सकते हैं, इससे पहले भी हम लोगों ने ये सारी कमांड्स चलाई थी तो हम लोग उसी को ही ले लेते हैं। तो ये रहा डॉकर बिल्ड, और मैं इस बार नाम चेंज कर देता हूँ यहाँ पर, और इसको मैं लिख देता हूँ डॉकर डेमो। ओके, यहाँ पर अब क्या हो रहा है कि मेरी इमेज क्रिएट हो रही है, बट इस बार जो हो रही है वो कहाँ से पुल हो रही है, लाइब्रेरी पाइथन ये उठा रहा है डॉकर हब से। ओके, थोड़ा सा टाइम ले रहा है इमेज को पुल कर, दैट्स ओके। ओके डन। अब मैं अगर अपने डॉकर इमेजेस पे जाता हूँ तो मेरे पास एक इमेज आ गई है डॉकर डेमो के नाम से, और मैं इस इमेज को रन कर देता हूँ। Docker run minus I T D, एक पोर्ट नंबर दे रहा हूँ एटी एटी टू, एंड यहाँ पर Docker minus demo. Okay done. Docker P S करके देख लेते हैं, हमारे पास एक इमेज क्रिएट हो गई है जो कि चल रही है, और मैं इसको फटाफट जाके टेस्ट भी कर लेता हूँ। तो इसके लिए मैं अपने इंस्टेंस के पब्लिक आईपी को ग्रैब करता हूँ, यहाँ पर चलते हैं, और आई थिंक 8082 हम लोगों ने पोर्ट नंबर दिया था, तो चेक कर लेते हैं। ओके, ये टाइम ले रहा है, कोई बात नहीं, हम यहीं पर ही कर्ल कर लेते हैं। H T T P local host 8082। Okay, आ, तो आप देख सकते हो यहाँ पर मेरे पास मैसेज आ रहा है, मतलब मेरा कंटेनर अप एंड रनिंग है और मैं उसको पब्लिक इंटरनेट पे भी ओपन कर पा रहा हूँ। ग्रेट। अब हम क्या कर रहे हैं, इस इमेज को ही अब हम लोग पुश करते हैं। तो यहाँ पर भी देखो मैंने कर्ल कमांड चलाई और यहाँ पर मुझे रिप्लाई आ रहा है। ओके, तो एलएस, यहाँ पर मेरे पास डॉकर इमेज है। ओके, अब मैं क्या, ओके, मेरे पास यहाँ पर डॉकर इमेजेस है और मैं यहाँ पे इस इमेज को जो है मैं पुश करने वाला हूँ ECR में।
तो अगेन हम लोग ECR पे चलते हैं इस बार। ECR, यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, एक नई रिपोजिटरी क्रिएट कर देता हूँ इस बार। ओके, तो ECR में आ गए हम लोग, गेट स्टार्ट हम लोगों ने किया और यहाँ पर मैं नाम देता हूँ डॉकर डेमो। ओके, और मैंने इसको प्राइवेट ही लिया है, क्रिएट रिपोजिटरी। ओके, अब डॉकर डेमो पे क्लिक करके मैं पुश कमांड्स देख लेता हूँ। वही सारा प्रोसीजर हम लोग वही फॉलो कर रहे हैं जो हम लोगों ने पहले किया था, बट ये मैं आप लोगों को इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आप लोगों को ये समझ में आए कि जो हम लोग इमेज लेकर आए थे ECR से और जो इमेज हम लोग डॉकर हब से लेकर आए हैं उन दोनों में क्या डिफरेंस है। ओके डन, यहाँ पर मेरा लॉगिन सक्सेसफुल आ गया और अब मैं चलता हूँ यहाँ पर डॉकर डेमो डन, टैग कर देते हैं जैसे हम लोगों ने लास्ट टाइम उसको किया था लेटेस्ट, एंड लास्ट में मैं उसको कर देता हूँ पुश। डन। चलो जब तक के लिए पुश हो रहा है मैं इसको क्लोज कर देता हूँ और मैं यहाँ पर वेट करता हूँ कि यहाँ पर मेरे पास इमेज आ जाए मेरी। ओके, थोड़ा सा टाइम ले रहा है, दैट्स ओके। पुश हो ही जाएगा डॉकर। एक बार रिफ्रेश करते हैं इसको, अभी यहाँ पर इमेज नहीं आई है, कोई दिक्कत नहीं। ओके, हम लोग यहाँ पर आ जाते हैं फंक्शंस में, lambda में, और lambda में हम लोग एक नया फंक्शन क्रिएट करने वाले हैं इस बार। और ये जो नया फंक्शन मैं क्रिएट करूंगा इस बार, जो मैं रिपोजिटरी लूंगा वो मैं अपनी नई डॉकर वाली लूंगा। तो यहाँ पर फंक्शन का नाम डॉकर डेमो वन देते हैं, यहाँ पर कंटेनर ब्राउज कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो मेरी रिपोजिटरी है, ओके अभी ECR वाली ही दिखा रहा है, दूसरी वाली नहीं दिखा रहा, तो इसका मतलब अभी थोड़ा सा टाइम ले रहा है। डन। ओके, हम लोग एक बार यहाँ पर वेरीफाई कर लेते हैं, रिफ्रेश करते हैं। ग्रेट, यहाँ पर मुझे मेरी लेटेस्ट दिखा रहा है और ये जो है डॉकर डेमो वाली, यहाँ पर ये डॉकर डेमो दिखा रहा है। लेटेस्ट वाले को मैं सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पर सेलेक्ट इमेज एंड अगेन मैं क्रिएट फंक्शन करता हूँ। अब जब भी यहाँ पर क्रिएट फंक्शन करोगे थोड़ा सा टाइम लेगा। क्यों लेगा? क्योंकि अगेन ये एक रोल क्रिएट कर रहा है, परमिशन वैलिडेट कर रहा है, उसके बाद ये उसको जो है lambda के साथ इंटीग्रेट कर रहा है, तो इसमें टाइम लगेगा थोड़ा सा। ओके, हम लोग फटाफट इसको टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखो हमारी इमेज जो है डिप्लॉय है और मैं टेस्टिंग में आता हूँ और यहाँ पर मैं एक रैंडम नेम देता हूँ कोई भी डेमो, और मैं इसको करता हूँ test, save changes and test.
तो मैंने इसको टेस्ट किया तो यहाँ पर देखो एग्जीक्यूशन रिजल्ट मेरे पास फेल्ड आ रहा है। अब इसका रीज़न क्या है फेल्ड आने का, इसके लिए हम लोग चलते हैं AWS Lambda के डॉक्यूमेंटेशन पे। तो यहाँ पर मैं डॉक्यूमेंटेशन पे आ गया। यहाँ पर आपको ये पता लग जाएगा आप कंटेनर इमेजेस कैसे करके क्रिएट कर सकते हो, कैसे करके टेस्ट कर सकते हो। और अभी हम पाइथन के साथ काम कर रहे हैं तो हम पाइथन पे आ जाते हैं और पाइथन पे यहाँ पर मेरे पास ऑप्शन है डिप्लॉय कंटेनर इमेजेस। तो यहाँ पर अगर मैं इसका डॉक्यूमेंटेशन रीड करूँ तो these base images are preloaded with language run time and other component that are required to run images on the Lambda. तो इसका मतलब जो पहले मैंने इमेज को यूज किया था जो कि ECR से आ रही थी वो प्री लोडेड थी किसके साथ, लैंग्वेज रन टाइम के साथ एंड कंपोनेंट के साथ। अब ये लैंग्वेज रन टाइम कौन से हैं, तो यहाँ पर देखो ये मैंने इमेज जो यूज करी थी वो मैंने ये करी थी, ये सारी चीज़ें थी उसमें। और जो अभी हम लोगों ने इमेज यूज करी है जो कि डॉकर हब से आई है उसमें ये सारी चीज़ें नहीं है। तो यही एक डिफरेंस है कि मुझे एरर आ रहा है इस बार, और पिछली वाली जब मैंने ECR से इमेज ली थी तो उसमें मुझे एरर नहीं आ रहा था। इसका एक और रिकमेंडेशन मैं आप लोगों को दे सकता हूं कि आप जो है gallery dot E C R dot A W S में जा सकते हैं, यहाँ से आप इमेज चूज कर सकते हैं। यहाँ पर जितनी भी आपके पास इमेजेस मिलेंगी वो मैक्सिमम आपकी lambda के साथ आप उनको काम कर सकते हैं। ओके, तो इस वीडियो में।